Nai Subah के YouTube channel को विजिट करने का शुक्रिया। मज़ीद मालूमाती मवाद के लिए सब्सक्राइब कीजिए हमारा YouTube channel या विजिट कीजिए हमारी वेबसाइट www.naisubah.org naisubah.org।
अस्सलाम वालेकुम। Nai Subah independent living programme की Beauty tips के साथ मैं हूँ nadiasaba. Winters हों या समर्स, अगर आप चाहते हैं कि आपके लिप्स सॉफ्ट रहें और नेचुरल पिंक कलर भी रहे तो आज की शेयर की जाने वाली रेमेडी ज़रूर ट्राई कीजिएगा। इसके लिए हमें बहुत ही सिंपल से इंग्रेडिएंट्स चाहिए। इनमें शामिल हैं beetroot juice 2 tablespoon, petroleum jelly या Vaseline 1 tablespoon, coconut oil 1 teaspoon. Beetroot lip balm बनाने के लिए सबसे पहले चुकंदर यानी बीट रूट को कद्दूकश करें और स्ट्रेनर या किसी बारीक कपड़े में डालकर अच्छी तरह निचोड़ कर इसका रस निकाल लें। एक बोल लें और इसमें beetroot juice 2 tablespoon, petroleum jelly या वैसलीन 1 टेबलस्पून और कोकोनट ऑयल 1 टीस्पून शामिल करें और अच्छी तरह मिक्स करें। आप इसे सबसे पहले कांटे से मिक्स करें और इसके बाद इसको बहुत अच्छी तरह ब्लेंड करने के लिए डबल बॉइलिंग मेथड यूज़ करेंगे, जिसमें सबसे पहले आप एक पैन में पानी लें और इसको तेज़ गर्म करें और इसके बाद जिस बोल में आपने beet root juice, petroleum jelly और कोकोनट ऑयल को मिक्स किया है, इस बोल को रख दें और चम्मच से आहिस्ता आहिस्ता हिलाते रहें। जब आप गर्म पानी में बोल रखें तो एहतियात कीजिएगा कि पानी की सतह इतनी हो कि वो बोल के अंदर ना जा सके। 2 से 3 मिनट में ये तीनों इंग्रेडिएंट्स बहुत अच्छी तरह ब्लेंड हो जाएंगे। अब आप इस बोल को पानी वाले पैन में से निकाल लें। DIY beetroot lips balm बिल्कुल रेडी है इस्तेमाल करने के लिए और इसको इस्तेमाल करने का तरीका बहुत ही आसान है। रात सोने से पहले लिप्स पर ये बाम अप्लाई करें और सुबह जब आप फेस वॉश करेंगे तो आप देखेंगे कि बीट रूट की वजह से आपके लिप्स पर एक नेचुरल पिंक कलर आ चुका होगा और पेट्रोलियम जेली और कोकोनट ऑयल से लिप्स बहुत सॉफ्ट हो चुके होंगे। इस लिप बाम को आप डेली यूज़ कर सकते हैं, लेकिन सिर्फ रात में, क्योंकि इसमें पेट्रोलियम जेली शामिल है जो दिन के टाइम सनलाइट में इस्तेमाल करने से लिप्स को डार्क करना शुरू कर देती है। समर्स हों या विंटर्स, आप इस बाम को इस्तेमाल कर सकते हैं और इसके इस्तेमाल से आपके लिप्स सॉफ्ट और पिंकिश रहेंगे। ये तो थी आज की रेमेडी। टिल नेक्स्ट टाइम, अल्लाह निगहबान।
ये मालूमाती मवाद Nai Subah की जानिब से पेश किया गया। अपनी आरा के इजहार के लिए कमेंट कीजिए या डिस्क्रिप्शन में दिए गए राब्ते के ज़राए इस्तेमाल कीजिए।